C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की पाठ्यपुस्तक दूर्वा, भाग एक।
सातवां पाठ। धनुष, पृष्ठ संख्या सैंतीस से इकतालीस तक। अब प्रस्तुत है पाठ धनुष। औ, र, त, औ, र, त, औरत। प पर बड़े औ की मात्रा, पौ, ध पर आ की मात्रा, धा, पौ, धा, पौधा। ध पर बड़े आ की मात्रा, धा, ग पर बड़े आ की मात्रा, गा, धा, गा, धागा। ब पर बड़े आ की मात्रा, बा, ण, बाण बाण। ध, न न के नीचे छोटे उ की मात्रा और पेट कटा श, ध, नु, श, धनुष। दो। अब इन वर्णों और शब्दों को पहचानिए और बोलिए। पेट कटा श,
पेट कटा श,
धा,
धा, ण,
ण, और,
और,
भी,
भी,
औरत, धागा,
औरत, धागा,
बाण,
बाण,
पौधा,
पौधा,
धनुष।
धनुष,
तीन। अब इन शब्दों को सुनिए और बोलिए। धन,
धन,
कौन,
कौन,
भूषण,
भूषण,
गौरव,
गौरव,
वेशभूषा,
वेशभूषा, और,
और, भाषण,
भाषण,
कौरव,
कौरव,
विभीषण,
विभीषण,
आधा,
आधा,
कारण,
कारण,
औरत,
औरत,
आभूषण,
आभूषण,
धूप,
धूप,
फौज,
फौज,
औजार,
औजार,
रामबाण,
रामबाण,
धुआँ,
धुआँ,
मौसी,
मौसी, गणित,
गणित, रामायण,
रामायण, धीरे,
धीरे, चौकी,
चौकी,
गणना,
गणना,
तौलिया,
तौलिया,
धान,
धान,
पौधा,
पौधा,
रावण,
रावण,
गौरैया,
गौरैया,
मणिपुर।
मणिपुर।
चार। अब मेरे साथ इन शब्दों को बार-बार बोलिए। दान धान,
दान धान,
दान धान,
दान धान,
और और,
और और,
और और,
और और,
साड़ी सीढ़ी,
साड़ी सीढ़ी,
साड़ी सीढ़ी,
साड़ी सीढ़ी,
सड़क डमरू,
सड़क डमरू,
सड़क डमरू,
सड़क डमरू,
जड़ डर,
जड़ डर,
जड़ डर,
जड़ डर,
आशा भाषा,
आशा भाषा,
आशा भाषा,
आशा भाषा,
कण गण,
कण गण,
कण गण,
कण गण,
जरा जरा,
जरा जरा,
जरा जरा,
जरा जरा,
धनुष षटकोण,
धनुष षटकोण,
धनुष षटकोण,
धनुष षटकोण,
पोषण पोखर,
पोषण पोखर,
पोषण पोखर।
पोषण पोखर।
पांच। अब दिए गए वर्ण और मात्रा को लिखने का अभ्यास करिए। औ, ण, ध, श। अब यहाँ एक शब्द पहेली दी गई है और साथ ही कुछ चित्र भी दिए गए हैं। आपको इन चित्रों की मदद से दिए गए वर्णों के साथ और उनके आगे पीछे वर्ण लगाकर शब्द बनाने हैं। तो दिए गए चित्र हैं कलम का चित्र, उंगली का चित्र, थैले का चित्र, ढोलक का चित्र, धनुष का चित्र, नाव का चित्र और तराजू का चित्र। और वर्ण इस तरह से हैं। न रिक्त स्थान, ध रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, ढो रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, थ रिक्त स्थान।
रिक्त स्थान, ल रिक्त स्थान, त रिक्त त रिक्त स्थान, जू और उ रिक्त स्थान रिक्त स्थान। मौखिक पाठ एक। अब मैं कुछ वाक्य बोलूँगा और आप इन्हें सुनेंगे। पहला, शाहिद, तुम यहाँ आओ। दूसरा, आप अंदर आइए। तीसरा, जोसफ, अपनी कॉपी लाओ, Kitaab मत लाओ। चौथा, ईशान, पैसा दो और Kitaab लो। पांचवां, आप गाड़ी अंदर ना लाइए। दो, अब मैं कुछ वाक्य बोलूँगा और आप इन्हें दोहराएँगे। पहला, रामन, तुम यहाँ आओ।
रामन, तुम यहाँ आओ।
दूसरा, सलमा, तुम भी आओ।
सलमा, तुम भी आओ।
तीसरा, सरोज, एक कहानी सुनाओ।
सरोज, एक कहानी सुनाओ।
चौथा, महेश जी, आप यहाँ बैठिए।
महेश जी, आप यहाँ बैठिए।
पांचवा, आप हमें गणित बताइए।
आप हमें गणित बताइए।
छठा, तुम लोग शोर मत करो।
तुम लोग शोर मत करो।
सातवां, आप संगीत सुनिए।
आप संगीत सुनिए।
आठवां, ठंडा दूध ना पीजिए।
ठंडा दूध ना पीजिए।
नौवां, तुम यह चाय मत पियो।
तुम यह चाय मत पियो।
और दसवां, आप थोड़ी देर आराम कीजिए।
आप थोड़ी देर आराम कीजिए।
तीन, अब वाक्य बदलिए। क, जैसे एक वाक्य है, तुम अपना पाठ पढ़ो। अब इस वाक्य को हम बदलेंगे इस प्रकार से, आप अपना पाठ पढ़िए। अब आप इन वाक्यों को इसी तरह बदलिए। पहला वाक्य है, तुम अपने घर जाओ।
आप अपने घर जाइए।
दूसरा वाक्य, आप अपने घर जाइए।
तुम अपने घर जाओ।
तीसरा वाक्य, तुम जलेबी खाओ।
आप जलेबी खाइए।
ख, अब एक और वाक्य है, तुम यह Kitaab मत लो। इस वाक्य को हम बदलेंगे इस तरह से, आप यह Kitaab न लीजिए। अब आप इन वाक्यों को बदलिए। पहला वाक्य, तुम कॉफी मत पियो।
आप कॉफ़ी मत पीजिए।
दूसरा वाक्य, कक्षा में शोर मत करो।
कक्षा में शोर न कीजिए।
और तीसरा वाक्य, तुम पैसे मत दो।
आप पैसे न दीजिए।
योग्यता विस्तार। एक, कक्षा की वस्तुओं को दिखाते हुए विद्यार्थी आपस में Baatcheet करें, जैसे तुम यहाँ आओ, आप यहाँ आइए, वहाँ से Kitaab लाओ, बेंच पर बैठिए। दो, अध्यापक विद्यार्थियों से कक्षा से बाहर की परिस्थितियों में वार्तालाप कराएँ, जिसमें पिछले अभ्यास के Baatcheet में हुई कमियों की ओर भी विद्यार्थियों का ध्यान दिलाएँ, जैसे करो, कीजिए, पियो, पीजिए जैसी क्रियाओं का प्रयोग हो।
दूर्वा भाग एक। अभी आप सुन रहे थे कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कलाकार प्रवीण शर्मा, तिलक राज, राजेश आहूजा और सत्यश्रवा शर्मा। ध्वन्यांकन बटी लैंगलिंगडो तथा निर्माण, निर्देशन व ध्वनि संपादन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T.